मित्र की परक शिवकुमार एक था सिंग जो जंगल का राजा था वे खूब लंबा चोड़ा और बलवान था वे बहुत रोबीला था और भयानक भी सभी जानवर उसके लिए जंगल के कोने कोने से नित्ते नहीं भेंट लाते थे पर सिंग को जितना मिलता वे उससे भी जाधा पाना चाहता था एक दिन उसने सोचा राजा के तो दरबारी होने चाहिए बिना दरबारियों के राजा कैसा ये सोचकर सिंग ने लोमडी को अपने पास बुलाया उसने लोमडी से कहा लूमडी तुम बुद्धिमान और चतुर हो मैं तुमको अपना सलाकार बनाना चाहता हूँ लूमडी ने सिर जुका कर कहा जैसे याग्या महराज इसके बाद सिंग ने छीते को बुलाया सिंग ने उससे कहा कहते हैं कि तुम चोकनने और तेज भागने वाले हो मैं तुम्हें अपना अंग रक्षक बनाना चाहता हूँ चीते ने भी जुक कर कहा धन्यवाद महराज अब सिंग ने कोवे को बुलाया और कहा तुम खूब उची उडान भर सकते हो तुम मेरे दूत बनोगे कोवे ने भी सिर जुका कर कहा जो आग्या महराज लोमडी, चीते और कोवे ने शपत ली कि वे हमेशा स्वामी भक्त रहेंगे राजा ने भी वचन दिया कि वे उन्हें खाना देगा और उनकी रक्षा करेगा सबके दिन आराम से कटने लगे तीनो दर्बारी कभी भी राजा का विरोध नहीं करते थे उसकी हर एक एक्षा उनकी लिए कानून थी सिंग दहारता तो वे तीनो सहम कर खड़े हो जाते वे कहीं भी जाता तो तीनो उसके पीछे पीछे चलते जब सिंग राज शिकार के लिए जाता तो वे उसके लिए जानवर ढूनते जब सिंग खा चुपता तो बचा कुचा अपने दर्बारियों के लिए छोड़ देता इसलिए उन्हें खाने की कमी कभी न होती सब प्रसन थे एक दिन कवे ने सिंग राज से पूछा महराज क्या आपने उट का मास चखा है बड़ा मज़िदार होता है एक बार मैंने रहिगिस्तान में उट का मास खाया था सिंग ने कभी उट देखा भी नहीं था पर उट का मास चखने का विचार उसे बहुत अच्छा लगा उसने पूछा पर उट मिलेगा कहा कवे ने कहा यहां से कुछ मेल दूर एक रहिगिस्तान है मैं वहां का चक्कर लगा कर आ रहा हूँ वहां मैंने एक मोटे ताजे उट को देखा है वह अकेला है सिंग ने अपने दूसरे सलाकारों की ओर देखा वह लोग, चतुर और अनुभवी थे उसने उनकी राय पूछी लूमडी और चीते को तो रहिगिस्तान का पता नहीं था पर वह यह भी नहीं चाते थे कि कववा जादव होशियार समझा जाए उन्होंने कहा विचार अच्छा है महराज कववा आगे आगे उड़कर रास्ता दिखाता चले दूसरे दिन सवेरे सिंगराज और उसके दरबारी उट के शिकार को चल पड़े रहिगिस्तान के पास तक दोवे आसानी से पहुँच गए पर जंगल की हर्याली खत्म होने के बाद धूप बहुत तेज हो गई सूरज आग बरसा रहा था उपर हवा में कववा उड़ता जा रहा था उसने पुकार कर कहा जल्दी चलो उट बहुत दूर नहीं है पर सिंग के लिए अब एक कदम भी चलना मुश्किल था जल्ती हुई बालू से उसके तलवे जुलस गए थे उसने दरबारी उसे गरच कर कहा रुप जाओ हम जंगल वापस जाएंगे मुझे उट का मास नहीं खाना है सिंग राज के दरबारी डर गए जंगल तो बहुत पीछे चूट गया था उनकी समझ भी नहीं आया कि ठके माने शेर को अब जंगल वापस कैसे ले जाएं चीता भाग जाना चाता था कववे ने सोचा कि देखें अब क्या होता है पर चालाक लोमणी में एक चाल सोची मैं अभी किसी को मदद के लिए बुलाती हूँ ये कहती हुई वे रेगिस्तान की ओर भाग गई कुछ देर बाद लोमणी ने ऊट को देख लिया ऊट रेगिस्तान में लोमणी को देखकर चकेत हुआ लोमणी ने ऊट से कहा जल्दी चलो दोस्त, हमारे महराज तुम्हें बुला रही है उट ने कहा, कौन है तुम्हारे महराज मैं किसी राजा महराजा को नहीं जानता मैं तु सर्फ अपने मालिक को जानता हूँ जिसके लिए बोजा लाद कर इस रेगिस्तान के पार ले जाता हूँ लोमडी ने कहा, हमारे राजा सिंग ने तुम्हारे मालिक को मार डाला है अब तुम आजाद हो, सिंग ने तुम्हें अपने दर्बार में रहने के लिए बलाया है चलो मेरे साथ उट लोमडी के पीछे पीछे चल दिया लोमडी के साथ उट को देखकर कववा और चीता दंग रहे गए पर सिंग बहुत खुश हुआ और अपने तलबो की जलन को भी भूल गया उट को सिंग के सामने लाया गया और लोमडी ने सारी बात दोहराई उट इस बात पर राजी हो गया कि राजा उसे दर्बार में जगा दे तो बदले मेवे उसकी सेवा करेगा लोमडी ने सिंग से कहा उट की पीट पर बैठ जाएए महराज हम लोग घर वापस चलेंगे सिंग कूत कर उट की पीट पर जा बैठा उसके दर्बारी लोमडी और चीता भी उसके पीछे बैठ गए आगे आगे कववा रास्ता दिखाता चल रहा था इस तरह जंगल की ओर उनकी यात्रा शुरू हुई लंबी यात्रा के बाद जंगल पहुँचते पहुँचते सभी ठक गए थे सभी को जोर की भूब भी लगी थी लोमडी कववे और चीते ने उट की ओर देखा फिर एक दूसरे की ओर देखकर मुस्कुराने लगे वे अपने राजा के भोजन के लिए उट को पकड़ लाए थे अब तो दावत उड़ेगी ही सिंग ने दरबारियों के मन की बात तार ली उसने उट को अपने पास बुलाया और कहा दोस्त उट तुमने मेरी जान बचाई है मैं ख्रतग्य हूँ तुम जब तक चाहो मेरे दरबार में रह सकते हो मैं तुम्हारी रक्षा करने का बचन देता हूँ ये सुनकर दरबारियों को बहुत बुरा लगा उन्होंने राजा को उट का मास चखाने के लिए अपनी जान खत्रे में डाली थी और अब सिंग उट को जिन्ना छोड़ देना चाहता है दरबारियों को ये जरा भी अच्छा नहीं लगा पर करते क्या आखे राजा तो राजा ही था सिंग के तलवे इस बुरी तरह जुलस गए थे कि वे शिकार के लिए नहीं जा सकता था और उसकी भूब बढ़ती ही जा रही थी वे चल्ला कर बोला लोंगडी, कवे, चीते क्या तुम्हें दिखाई नहीं देता कि मैं परिशान हूँ और भूग से मरा जा रहा हूँ जाओ, मेरी ले खाना लाओ दरबारियों को तो राजा की आगया का पालन करना ही था वे बाहर तो निकले, पर बहुत दूर नहीं गए एक जगा बैठकर सोचने लगे कि क्या करना चाहिए लोमणी ने कहा मैंने सोच लिया है हम लोग ऐसी चाल चलेंगे कि उट अपने आप सिंग के पास जाकर सुयम को खाने के लिए कहे लोमणी ने उन लोगों को अपनी चाल बताई सब राजी हो गए तीनों राजा के पास वापस गए पहले कववा आगे बढ़ा और खूब जुक कर बोला महराज हमें कोई शिकार नहीं मिला पर हमारे रहते हुए आप कश नहीं उठा सकते मैं छोटा सा गरीब जीव हूँ मुझे ही खा लीजिये और अपनी भोट बेटाईए लोमडी ने कववे को धके लिया और बोली नहीं महराज मुझे खाईए अब चीता लपक कर सामने आया और बोला महराज मैं लोमडी से बढ़ा हूँ उठ ने उन सब की बाते सुनी उसने सोचा कि उसे भी वैसा ही करना चाहिए उसने कहा महराज आपकी जान बचाने के लिए मैं भी अपनी जान दे सकता हूँ ये लोग आपके पुराने मित्र हैं आपके ज्यादा काम आएंगे मुझे ही खा लीजिए लोमडी कववा और चीता तो तयार थे ही उठ के ये कहते ही तीनों उसकी ओर जप्टे सिंग ने उन्हें रोक कर कहा तुम सब मेरे अच्छे और स्वामी भक्त सेवक हो मैं किसी का दिल नहीं दुखाना चाता मैं सब की बात मानूंगा जिस सिलसले में तुम लोगों ने अपने को भेंट किया है उसी सिलसले से में एक एक करके खाना शुरू करूंगा ये सुनकर कववा, लोमडी और चीता सन रह गए भला वे ऐसा कप चाते थे कववा फॉरन उड़ गया लोमडी और चीता भी भाग निकले रह गया केवल उट उनको भागते देख सिंग जोर-जोर से हसा उसने उट से कहा तुम नेक और स्वामी भक्त हो जब तक हम जिन्दा हैं हम और तुम मित्र बने रहेंगे उट बहुत खुश हुआ सिंग ने सोचा राजा होना तो बड़ी बात है पर दयालू होना उससे भी बड़ी बात है कहानी समा मित्र की परक